जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। उम्मीद करते हैं कि आपकी रेलवे ग्रुप डी की तैयारी बहुत ही बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। जितनी भी बुक्स हमने सजेस्ट की हैं उन सभी बुक्स को आप पढ़ते जाइए। जितने भी पीडीएफ हम आपको अवेलेबल करवा रहे हैं वो सारे पीडीएफ ले लीजिए। देखिए आज आपको ये खर्चा थोड़ा तीस चालीस रुपये का ज़्यादा लगेगा, लेकिन जब एग्ज़ाम निकल जाएगा ना तो ये खर्चा बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं है। उस एग्ज़ाम के लेवल पर ये खर्चा आपका एक चाय के बराबर का खर्चा नहीं है। अगर एग्ज़ाम आप निकाल लेते हैं तो आपकी पूरी की पूरी लाइफ यहाँ सिक्योर हो जाएगी। तो आज के वीडियो में देखिए बहुत सारी चीज़ें हम तैयारी भी कर रहे हैं, सारी चीज़ें हम कर रहे हैं, लेकिन एक डाउट मन में बना हुआ है कि आखिर इसका जो सीबीटी के बाद पीईटी जो होने वाला है, यानी कि फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो होने वाला है, ये आपका कब होगा। दूसरा सवाल ये है कि यहाँ पर पीईटी के लिए कितने गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा और यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी के अंदर पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है या फिर पहले मेडिकल टेस्ट होता है, क्योंकि मेडिकल टेस्ट के अंदर भी बहुत सारे स्टूडेंट को यहाँ पर बाहर कर दिया जाता है मेडिकल में अनफिट होने की वजह से। तो सारी चीज़ों पर बात करेंगे, बने रहिएगा वीडियो पर लास्ट तक। और यहाँ पर ओरिजिनल नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है वो सारी चीज़ें हम आपको शो करते हैं। अब यहाँ पर देखिए ओरिजिनल नोटिफिकेशन के अंदर आपको क्या बताया गया है। सबसे पहले यहाँ बात कर लेते हैं कितने गुना कैंडिडेट्स को यहाँ पर बुलाया जाएगा। Railway RRC wise short listing of candidates for PET shall be done at the rate of three times of vacancies, यानी कि यहाँ पर जितनी भी वैकेंसी है उसका तीन गुना कैंडिडेट्स को यहाँ पर बुलाया जाएगा। May increase और decrease as per the requirement of railway administration, और यहाँ पर इसे कम भी किया जा सकता है और बढ़ाया भी जा सकता है। ये डिपेंड करेगा रेलवे प्रशासन के ऊपर कि वहाँ अगर जो संख्या है वो ज़्यादा चाहिए होगी तो यहाँ पर इसे बढ़ाया भी जा सकता है, अगर कम चाहिए होगी तो इसे घटाया भी जा सकता है। तो ये अधिकार रेलवे के पास है। लेकिन यहाँ पर जो अभी हम मान के चलेंगे वो मान के चलेंगे तीन गुना, यानी कि मान लीजिए आपके जोन में यहाँ पर चार हज़ार वैकेंसी है, यहाँ पर आपके जो भी यहाँ पर आपका आरआरबी जो आरआरसी जोन है वहाँ चार हज़ार वैकेंसी है, तो चार हज़ार का तीन गुना यानी कि बारह हज़ार कैंडिडेट को यहाँ पर पीईटी के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जितने भी आपकी वैकेंसी रहेगी उसका तीन गुना कैंडिडेट आपको यहाँ पर बुलाया जाएगा पीईटी के लिए। The short listing of PET will be based on the merit of the candidates in the CBT. और जितने भी ये कैंडिडेट होंगे जो पीईटी के लिए बुलाए जाएंगे उन्हें यहाँ पर सीबीटी के अंदर जो उनकी मेरिट है उस अकॉर्डिंग यहाँ पर बुलाया जाएगा। अब एक पॉइंट और मैं यहाँ पर आपका क्लियर कर देता हूँ नेगेटिव मार्किंग का, जो कि आपको पता भी होगा कि नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड है, यानी कि तीन क्वेश्चन अगर आप गलत कर देते हैं तो आपका एक नंबर यहाँ पर कट जाएगा। तो इसीलिए कोशिश कीजिएगा कि एग्जाम के अंदर आप यहाँ पर नेगेटिव कम से कम करें, चाहे आप क्वेश्चन यहाँ पर 70 क्वेश्चन ही करें, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि 70 के अंदर आप तीन चार पाँच पाँच से ज़्यादा नेगेटिव ना करें, नहीं तो आपके मार्क्स यहाँ पर और भी कम हो जाएंगे। ठीक है, तो नेगेटिव कम करने की कोशिश करें, जितना हो सके नेगेटिव से बचिए।
अब आगे देखिए यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले होना है या फिर यहाँ पर आपका मेडिकल टेस्ट पहले होना है, ये बात भी देखिए यहाँ पर क्लियरली की लिखी हुई है कि यहाँ पर आपका देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, it may clearly be noted that calling for any qualifying in PET and subsequent stages of DV and medical examination। अब यहाँ पर देखिए पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, यानी कि मेडिकल टेस्ट होगा। तो यहाँ पर देखिए ग्रुप डी के अंदर आपका मेडिकल टेस्ट जो है वो यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद लिया जाता है, ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर बात आती है कि आपका पीईटी जो है एग्जाम के कब होगा, यानी कि एग्जाम के कितने दिनों बाद यहाँ पीईटी हो सकता है। तो आप यहाँ पर मान के चलिए आपके एग्जाम यहाँ 17 अगस्त से चालू होते हैं, तो 17 अगस्त से लेकर आपका जो एग्जाम चलेगा लगभग यहाँ पर पूरा सितंबर आपका इस एग्जाम में चला जाएगा और हो सकता है अक्टूबर का मिड तक भी आपके एग्जाम में चला जाए अगर एग्जाम यहाँ दो स्टेजेस यानी कि दो शिफ्ट के अंदर होता है तो। अगर एग्जाम तीन या तीन से ज़्यादा शिफ्ट यानी कि तीन से ज़्यादा कितनी हो सकती है, दस से ज़्यादा आपकी यहाँ पर चार शिफ्ट हो जाएंगी बस, इससे ज़्यादा तो एग्जाम एक दिन में यहाँ पर चार शिफ्ट से ज़्यादा तो लिया भी नहीं जा सकता है। तो यहाँ तीन से चार शिफ्ट के अंदर अगर एग्जाम होता है तो हम एक पॉसिबिलिटी मानते हैं कि यहाँ पर अक्टूबर के फर्स्ट वीक या मिड अक्टूबर तक आपका जो ग्रुप डी का एग्जाम है ये कंप्लीट होगा। अब एग्जाम कंप्लीट होने के बाद लगभग एक से डेढ़ महीने के अंदर आपका ये रिजल्ट जारी होगा। तो ये मान लीजिए आप ये दिसंबर तक आपका रिजल्ट आ पाएगा, यानी कि दिसंबर के लास्ट तक आपका ये रिजल्ट आ पाएगा। 100% है कि आपका दिसंबर के लास्ट तक 2022 के अंदर अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा सीबीटी का। और उसके बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, उसके बाद आपको एक से डेढ़ महीना, मैक्सिमम डेढ़ महीना और मिनिमम एक महीना, एक से डेढ़ महीने के अंदर आपका पीईटी टेस्ट चालू हो जाएगा। और ये अलग अलग जोन वाइज होगा, किसी जोन का पहले होगा, किसी जोन का बाद में होगा। तो यहाँ पर पीईटी टेस्ट यहाँ पर एक से डेढ़ महीने के अंदर चालू हो जाएंगे। तो आप ये मानकर चलिए कि आपका जो पीईटी शुरू होगा ये लगभग आपका शुरू होगा आपके जनवरी के लास्ट या फिर फरवरी के स्टार्टिंग में, यानी कि फरवरी मिड तक आपका जो है लगभग लगभग सभी जोन का यहाँ पर पीईटी चालू हो जाएगा। तो आप उसी तरह से अपने आप को तैयार रखिएगा। जिस दिन भी आपका एग्जाम हो जाए, यानी कि एग्जाम आप देकर आए हैं और आपके यहाँ पर 70 प्लस नंबर बैठ रहे हैं, तो उसी दिन से लग जाइएगा पीईटी की तैयारी में, क्योंकि पीईटी के लिए यहाँ पर आपको भी पता है कि आपकी रनिंग भी होनी है और यहाँ पर आपको एक जो है वेट उठाकर भागना है। तो वेट जो है 35 किलो का जो वेट है उसको उठाकर भागना है, तो दोनों की प्रैक्टिस उसी दिन से चालू कर दीजिएगा। लेकिन अभी सिर्फ फोकस कीजिएगा कि अभी एग्जाम आपको निकालना है, सीबीटी आपको देना है। अभी सिर्फ और सिर्फ आपका मकसद होना चाहिए कि सीबीटी किसी भी तरह से आपका क्लियर हो जाए। तो इसीलिए सीबीटी क्लियर होने के लिए हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको बहुत सारे लिंक दिए हुए हैं, वो सारे के सारे लिंक देख डालिए, वो सारे के सारी बुक्स ले डालिए और उन सभी बुक्स से अपनी तैयारी को आज ही चार चांद लगा दीजिए और इस बार ग्रुप डी को क्रैक कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।